हालो एब्रिवन गुड मॉर्निंग ओल ओफ यू कैसे हैं आप सभी लोग मैं उमीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे अच्छे से उंगर फस्ट क्लास होंगे एक बार फटा फट से आ जाएगे रोज सुबह 11 बजे की तरह आज भी क्लास आप लोगों की है ठीक है ना तो एक बहुत से से सेशन को शेर कर दिजो जल्दी से सेशन को जोईन भी कर लीजिए क्योंकि आज भी topic wise बात करने वाने рाई नंबे समय से हम टेस्ट के तरीके से discuss कर रहे थे तो आज थोड़ा सा अलग प्रियास करने की कोशिश की है तो topic wise यहाँ पर करवाने का प्रियास किया है आज का जो topic है सर वो आज कल exam में हमेशा पूछा जा रहा है five year plan पंच वर्शे योजना से किस देश से उधार लिए गई है सर सवाल आपकी स्क्रीन पर है दो five year plan की जो method है उसको किस देश के किस देश के अफधार ना से मतलब कहां से इसको उधार लिया गया इस तरीके से सवाल है चलिए जवाब देने का प्रियास कीजिए क्या रहेगा सवाल का सही और सटीक जबाब बेसिक है important है और relevant है सर एक्जाम के perspective में इस तरीके से सवाल आपको देखने के लिए मिलने ही वाले है 100% चांसे जैं इसके साथ साथ constitution के बारे में कि Britain के समविधान से आपने क्या उधार लिया है तो देखिए Britain के समविधान से आपने single citizenship जिसे एकल नागरिकता भी हम कहते हैं single citizenship जिसे एकल नागरिकता भी हम कहते हैं इसे बारो किया है उधार लिया है ठीक है इसके अलावा अगर हम बात करें सर प्रेजिडेंट की पोस्ट राश्टपती की पोस्ट आपने उधार लिया है इसके अलावा अगर हम बात करें सर प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट प्रधान मंत्री की पोस्ट आपने उधार लिया है इसके अलावा अगर हम बात करें सर पार्लियमे फॉर्म ऑफ गर्मेंट्री गर्मिंट आपनीज उधार लिया है यहींसे आपने रिट्स इंदो लिया है लोइर秤该 गर्वर्फुल दैन अपर हांसPね अपर हो डीन है इसके साथ अगर हम बात करें बार केंव draws रस्ता plupart सिस्टम जो आपको देखने करें मिल जाता है वो भी आपने इसी देश के समविधान से उधार लिया और फिर बहुत सारी चीजें जो आपने यहां से उधार लिया इसके लावा United States of America से USA से आपने impeachment के तरीके को उधार लिया है छेक है, impeachment बहाँ भीयोक के तरीके को यही से आपने उधार लिया है, Sir, क्या, written constitution, लिखित समविधान को भी आपने यही से उधार लिया है, written constitution के तरीके को भी इसी देश के समविधान से उधार लिया है, बोरो किया है इसके साथ-साथ अगर हम बात करें, Sir, fundamental rights, स्मॉली का दिकार, इसके अलावा अगर हम बात करें, प्रियामबल, प्रस्तावना, यहीं से आपने उधार लिया है, इसके अलावा अगर हम बात करें, वाइस प्रेजिडेंट की पोस्ट, वो पराष्ट पती की पोस्ट मिल जाती है, वो भी आपने यहीं से उधार लिया है, Attorney General बहान यायवादी वो भी आपने यहीं से उधार लिया है Attorney General भी यहीं से आपको देखने के लिए मिल जाएगा Judicial Review Judicial Judicial Review भी आपने यहीं से उधार लिया है इसके साथ साथ अगर हम बात करें सर कि जो Removal of Judges है वो भी आपने इसी देश के समविधान से Removal of Judges जो है वो भी आपने इसी देश के समविधान से Constitution से बौरो किया है और जो सवाल आपके स्क्रीन पर लिखा होगा है ये कहां से आप लेते हैं तो लूस अगर Option मेर्शीय हा दे रखा है तो रशीय 이 dzertinhos अंव्शjor में 2 एस सब्सक्रीन तो भी इसे सार डिक कर देना दोनों दे रखे तो भी तो कि और आपने फंडेमेंटल ड्यूटी के अंसेब्त को भी बौर मिल सकता है जब भारत के सम्विधान को बनाया जा रहा था तो कुल मिला के 60 countries के constitution को open करके देखा गया था 60 देशों के सम्विधान से देखा गया था open जिसमें से 10 देशों के constitution से 10 countries से आपने चीजों को borrow किया है जिसमें आपको USA, Britain, France, Germany जोनी इसके अलावा बात करें Canada, Japan, South Africa इसके अलावा Australia आपको देखने के लिए मिल जाता है ठीक है ना इसके अलावा आपको देखने के लिए मिल जाता है USSR आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा तो एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ और दस इस तरीके से ये countries जो हैं आपको देखने के लिए मिल जाती है तो option number C सवाल का सही जवाब है basic मगर relevant और बहुत सारे content को मैंने एक साथ ही उठाकर explain कर दिया अगर ध्यान से देखेंगे तो अगला सवाल है who was the first chairman of planning commission planning commission का पहला chairman जो है वो कौन था चलिए Soviet की अगर हम बात करें USSR की तो वहाँ पर Joseph Stanley ने initiate किया था first five year plan को 1928 में ये point लिखना है तो ये point भी आप लिख सकते हैं who was the chairman of planning commission देखे planning commission के अगर हम बात करें तो planning commission जो है उसे कब बनाया गया था planning commission को जो बनाया गया था जिसे नाम दिया गया है योजना आयुका तो planning commission को कब बनाया गया था planning commission को बनाया था मार्च 1950 के अंदर मार्च 1950 के अंदर Planning Commission को बनाया गया था, साथ के साथ अगर हम बात करें सर इसी Planning Commission के संदर्व में तो आप लोग जानते ही है कि Planning Commission का नाम ही बदल कर क्या किया गया Planning Commission का नाम बदल के किया गया नीती आयोग Planning Commission का नाम क्या किया गया प्राइन कमिशन का नाम नीती आयो के आ गया और नीती आयो की फुल फॉर्म है National Institution National Institution for transforming India National Institution for transforming national institution for transforming India यहां पर आपको इसकी फुल फॉर्म जो है यह देखने के ले मिल जाती है और यह कब बना था यह बना था सर एक जन्वरी 2015 को, 2015 को इसका chairman, इसका chairman कौन होता है, तो sir इसका chairman जो आपको देखने के मिल जाएगा, वो प्रधान मंतरी होता है, प्राही मिनिस्टर होता है और planning commission की बात करें तो planning commission का chairman भी प्रधान मंतरी ही होगा तो सवाल का सही जवाब है जवाहर लाल नहरू, पंडिक जवाहर लाल नहरू, अगर आप से पहले planning commission का deputy chairman पूछ लिया जाए, क्या पूछ लिया जाए, deputy chairman कौन था, पहले planning commission का तो जवाब देंगे क्या, गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा, ठीक है, तो planning commission के पहले deputy chairman कौन मिल जाएंगे Planning Commission के पहले Deputy Chairman जो आपको मिल जाएंगे, उनका नाम था गुलजारी लाल नंदा, basic मगर relevant point है, exam के point of view से चलिए जी, class को एक बार like कीज़े, class को एक बार share भी कीज़े, सभी लोग session सर आप ही के लिए है, और आप ही के लिए important है, इस चीज़ को ध्यान रखना अगला सवाल है, in which year planning commission was set up, planning commission निमली कित्मे से कौन से वर्ष में बनाया गया, almost हम पढ़कर आए है, 1950, 1950, पहले सवाल को explain करते हुए ही, मतलब दूसरे सवाल को explain करते हुए ही, मैंने लगवग-लगवग सारी जानकारी जो थी, वो आपको बन दे दी थी, ठीक है, इट वास अंडर शिफदा चेर्मेंशिप आफ केसी नियोगी, ठीक है, planning commission के अगर हम बात करें तो कब बना, 15 मार्च 1950, अगर आप से कोई date पूछता है, तो date यहाँ पर आप उसे ये बता सकते हैं, 15 मार्च 1950, 1950, next question है, which five-year plan had a primary goal to establish India as a self-reliant and self-generating economy, किस पंच बरशे योजना का प्रात्मिक लक्षे भारत को आत्म निर्भर और स्वे उत्पादक अर्थ विवस्ता के रूप में स्थापित करना था, मतलब हम खुद ही बनाए, खुद ही इस तरीके से, आत्म निर्भर बनाने की ब दॉक्टर गदगिल मिल जाएंगे, ठीक है, इसलिए इस योजना को गदगिल योजना के नाम से भी डाम से भी जाना गिया है, इसके जो डेप्यूटी चेर्मेन आपको मिल जाएंगे, दॉक्टर गदगिल, इसलिए इस योजना को डेप्यूटी चेर्मेन, इस योजना को गदगिल योजना का नाम भी दिया गया है पहली 5-year योजना, दूसरी तीसरी या फिर चौती, तो सवाल का सही जवाब है सर, तीसरी, कब से लेकर कब तक 1961 से लेकर 1966 क्या सपास तक आपको देखने के लिए मिल जाएगी, चीक है basic मगर बहुत important और बहुत ही relevant point है आपके exam के perspective से next देखिए during which 5-year plan did which 5-year plan did India opted for mixed economy किस पंच वर्षिय योजना के दोरान भारत ने मिश्रित अर्थ विवस्था का विकल्प जो है, उसे चुना था mixed economy की बात करते हैं, सर, यहां पे हम चीक है, वो कौन सी 5-year plan है जिसके दोरान भारत ने mixed mixed economy की बात करी क्या रहेगा सवाल का सभी जवाब, सवाल आपकी screen पर है, जब आप देने की कोशिश कीजें second, third, fourth, या फिर fifth, option number A, option number B, C, या फिर D, सर, पहले जब हम त्यारी किया करते थे न, तो ये question बहुत पूछा जाता था, mixed economy बाला, ठीक है न, ये mixed economic किसका concept है इसका जवाब भी दीजे, भारत में कि जो भारत में मिश्रित अर्थ विवस्ता की जो concept आपको देखने के लिए बिलता है, ये किसका concept है, इसका जवाब भी जरूर दीजे सर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके चलिए, फड़ा फड़ से, बिना options, without options जवाब देने का प्रियास कीजिए second five year plan, third five year plan fourth five year plan, या फिर fifth five year plan क्या रहेगा इस सवाल का सही जवाब, तो सवाल का सही जवाब है second five year plan, 1956 से लेकर इक नॉम में, ठीक है, the second plan was conceived in an atmosphere of economic stability, it was felt agriculture could be accorded lower priority industries got more importance in second five year plan, the focus was mainly on heavy industries, इसमें जो main focus था किस पर था, heavy industries पर अगला है, which of the following five year plan gave emphasis on removal of poverty from first time in India निम्री खितमे से किस पंचवश ये योजना है कि दौरान भारत से गरीबी को हटाने पर जोर दिया गया, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया, ये नहीं बोल रहा हूँ गरीबी को हटाने पर जोर दिया गया, ये बोल रहा हूँ चलिए, जवाब दिने की कोशिश कीजिए क्या रहेगा सवाल का सही जवाब options आपके screen पर है, fourth, fifth, fifth, sixth, या फिर seventh, तो हम सभी लोग जानते हैं, जो पाँचवा पंच वर्षिय यह जना आपको देखने के लिम मिल जाएगी, जहां पर गरीबी हटाओ की बात की गई और जस्टिस की बात की गई, तो option number 20 सवाल का सही जवाब है, याद रखेएगा अगला सवाल है, the Khadi and Village Industry Commission ठीक है, the Khadi and Village Industry Commission was established in which five-year plan यह question very important की category में मानता हूँ यह question मैं हमेशा very important की category में मानता हूँ क्योंकि यह आज भी important है, चलिए क्योंकि यह आज भी important है, सर याद रखेएगा Khadi and Village Industry Commission was established in which five-year plan वो कौन सी पंचवर्ष यह होजना थी, वो कौन सा five-year plan था जिसमें यह आपको देखने के लिए मिल जाएगा तीसरा, दूसरा, चौत्था या फिर पहला थर्ड five-year plan, सेकिंड five-year plan फोर्थ five-year plan या फिर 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 प्लान 1956 क्योंकि यह question आपके एक्जाम में as it is आ सकता है चीक है तो अप्शन नमबर भी इस सवाल का सही जवाब है पहली five-year या फिर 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 मिलाके कितने फिर इट इस को स्टाबिश किया गया था Indian Institute of Technology की यहां पर हम बात कर रहे हैं IIT मदरास से संबंदित कई सारे questions हमने cover किये हैं हाल फिलाल के current affairs के हिसाब से चलिए जे option number A, option number B, option number C या फिर option number D class को एक बार like भी कीजिए और class को एक बार share भी कीजिए फड़ा फड़ से क्या रहेगा सवाल का सही और सटीक जवाब option number A, B, C या फिर D ठीक है जी क्या रहेगा सवाल का सही जवाब जवाब देने की कोशिश कीजिए options आपकी screen पर है option number A, B, C या फिर D कुल मिला के कितने IITs को establish किया गया तो सवाल का सही जवाब है यहाँ पे option number D 5 IITs यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे first five year plan how many IITs were established in India योजना था जिनके दोरान वो एक डैम का निर्मान करवाया गया भाक्रान अंगल डैम की बात कर रहा हूं जब पंडित जवाहर due to drought and two wars वो कौन सा पंचवर्शय योजना था जो जिसके समय पर दो वार लड़े गए और भारत में भीशन आकाल भी पड़ा था जब लाल भाहदूर शास्ति जी ने नारा दिया था कि मतलब उन्होंने भारत वास्यों से दर्खास तकी थी एक वक्त का खाना कम खाने के लिए और अपने ही शेत्र में अपने ही जगाओं पर खेती करने की भी वहाँ पर उन्होंने बात की थी चलिए प्रथम पंचवर्शे योजना तीसरी चौथी तीसरी पांचवी या फिर छटी पंचवर्शे योजना चलिए जवाब दीजे सर अगर हम लिख देंगे तो ज्यादा असान होगा पहली मिल जाएगी आपको 1951 से लेकर 56 दूसरी मिल जाएगी आपको 1956 से लेकर 61 और यहां पर दू बैटल लड़े गए एक लड़ा गया 1962 26 या 25 अक्टूबर को यह शुरू हुआ था इसके साथ साथ अगर हम बात करें सेकिंड लड़ा गया 1965 1965 में यह लड़ा गया इंडो या इंडिया चाइना वार ठीक है और यह लड़ा गया सर इंडिया पाकिस्तान वार क इतना सूखा पड़ा जिसकी आप कल्बना भी नहीं कर सकते हैं मतलब बड़े बुरे हाला तो समय देखने के लिए मिले थे याद रखिएगा सवाल का सही जवाब क्या है तीसरी पंच वर्शिय योजना ऑप्शन नमबर बीस सवाल का सही जवाब है थर्ड फाइव यह प् काउंसल या फिर मिनिस्ट्री ओफ फाइनेंस के दुवारा यह कोशन आज इस आ सकता है सर आपके एक्जाम में निमले खित्में से किसके दुवारा यह परमीशन दी जाती है सर चलिए औप्शन आपकी स्क्रीन पर है क्या रहेगा सवाल का सही और सटीक जवाब यह जो फा स्थापना की गई थी नैशनल डेवलप्मेंट काउंसल की राश्ट्रिये विकास परिशद इस आ एपक्स बॉड़ी है सबसे हाइस बॉड़ी है इसे प्रेजिडाइस किया जाता है मतलब इसकी अध्यक्षता की जाती है किसके दुवारा हैड़ेट बाई प्राइम मिनिस् इसको हैड किसके दुवारा किया जाता है तो हैड़ेट बाई प्राइम मिनिस्टर बेसिक है मगर इंपोर्टेंट है और सब्रेलेवेंट भी है एक्जाम के प्रोस्पेक्टिव से ये भी याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही जवाब है डेट ऑफ इसकी स्टैबलिश्मेंट की गई थी सथ 6 अगस्त 1952 और इसकी अध्यक्षता कौन करता है ठाद का प्रदान वो कौन सी पंचवर्शय योजना थी जिसके दोरान भारत सरकार ने इंट्रिड्यूस किया सर पंचवर्शय योजना, देखे हम सभी लोग पढ़ते हैं 1967 और 1967 पंचवर्शय योजना के हिसाब से क्या हो जाएगा, और 1967 1967 हम पढ़ते हैं MS स्वामी नाथन के हिसाब से मगर सरकार यहाँ पर वो बोल रहा है कि सरकार ने किस योजना में हरित करांती की शुरुवात की सवाल यहाँ पर गिये है इसी लिए सर लाल बहादूर शास्त्री की एक बहुत बड़ी भूमी का मानी जाती है मगर कई बार ओवर्शेडो कर दिया जाता है मुझे ऐसा लगता है एक तो कम समय के लिए प्रधान मंत्री थे उनकी मृत्तियों ना होती उस परिस्तिती में तो वो लंबे सबे तक प्रधान मंत्री रहते और एक भारत के सरवसेश्ट प्रधान मंत्रियों मेंसे एक वो गिने जाते मगर बहुत कम उनका ट्यूरेशन रहा है तो उन्होंने जितने भी बहतर काम किये बढ़िया काम किया है सर उन्हें over shadow कर दिया गया है बाद के प्रधान मंत्री के कामों के comparatively ठीक है याद रखिएगा सवाल का सही जवाब यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा तो सवाल का सही जवाब यहाँ पर आपको मिल जाएगा सर option number c seventh five year plan यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा सर तो यहाँ पर आपको third five year plan जो मिल जाएगा green revolution से संबंदित यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि कौन सी पंच वर्शिय योजना के दोरान तो green revolution आपको मिल जाएगा तीसरी पंच वर्शिय योजना के दोरान जि यह पंच वर्षी योजना आपको देखने के लिए मिल जाएगी next question देखे chairman कौन थे? चछटी पंच वर्षी योजना के ध्यान से देखोगे तो जवाब मिल जाएगा चछटी पंच वर्षी योजना के 6-5 ये प्लान के यहाँ पर आपको सर रोलिंग प्लान के बारे में अगर हम बात करें सर रोलिंग प्लान के बारे में तो जल्दी से कमेंट करके ये बदा दो मैंने सुभा ग्यारा वाली क्लास में ही आपको ये पढ़ाया है कि ये जो रोलिंग टर्म है ना रोलिंग प्लान में जो रोलिंग टर्म है ये जो रो 1 1-1 year plan था यह, 1 1 year plan यहाँ पर आपको यह देखने के लिए मिल जाएगा, rolling plan जो term है, यह किसके द्वारा coin की गई थी सवाल यहाँ पर यह है, अध्यक्षकॉन मिल जाएगा, तो इंदरा गांधी है बाईये, क्या है, इंदरा गांधी, क्या मिल जाएगा सर यहाँ पर, इंद जिरा, गांधी, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, option number D सवाल का सही जवाब है सर, 1980 से लेकर 85 की हम बात कर रहे हैं, इस पंच बर्शिय योजना में, इस 5-year plan के बारे में, ठीक है, clear है, class को एक बार like, class को एक बार share जरूर कीजे, next question देखे, under which 5-year plan, blue revolution was started in India, वो कौन सी पंच blue revolution, green नहीं बोल रहा है, नीली बोल रहा है, नीली का मतलब किस से है, संबंदित, fisheries से संबंदित है, तो निमली खित में से वो कौन सी पंच वर्शी योजना थी, जिसके दौरान नीली करांती आपको देखने के लिए मिल जाती है, चलिए, निमली कित में से वो कौन सी blue revolution, father of blue revolution, यहाँ पर किसे बोला गया है, इसका जवाब और दे दीजे, फड़ा फड़ से comment करके, सवाल का सही जवाब है सर, 7 वी पंच वर्शी है योजना, 1985 से लेकर 1990 तक आपको यह देखने के लिए मिल जाएगी, blue revolution का जनक किसे कहा गया है, इसका जवाब फड़ा फड़ से comment करके और दे दीजे, और बढ़ चलते हैं सर, अपने last question की तरफ, 15 questions करें सर, इसमें cover हमने, ठीक, ग्यार भी पंच वर्शी है योजना, कब समापत हुई, इसका जवाब comment box में comment करके जरूर दीजेगा, और यह class की PDF जो है, आपको WhatsApp group में मिल जाएगी, WhatsApp group का नंबर है, 888- 210-3915, ठीक है, और यह आपका homework है, यह भी आपका HW रहेगा, clear, यह भी आपका homework रहेगा, यह भी आपका HW रहेगा, चलिए, मिलते हैं next class में, तब तक के लिए अपनों और अपनों का ध्यान रखिए, bye bye, take care, God bless you all.